आज हम photoshop में किसी भी इमेज में हम यदि sun rays को ऐड करना चाहते हैं तो उसकी टेक्निक सीखेंगे। तो ये मेरे पास एक इमेज है, इस इमेज में मैं sun rays को ऐड करना चाहता हूं। तो उसके लिए हम सबसे पहले अपने लेयर पैनल को यहाँ पर एक्टिव करेंगे। लेयर पैनल को एक्टिव करने के लिए आप शॉर्ट कमांड का यूज कर सकते हैं एफ सेवन, या फिर मेनू बार में विंडोज मेनू के अंदर जाएंगे, लेयर्स, यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं। लेयर पैनल एक्टिव हो जाने के बाद लेयर पैनल में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू फिल और एडजस्टमेंट लेयर वाले आइकन में, जिसमें आपको ग्रेडियंट इस ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। इसमें क्लिक करते ही ग्रेडियंट फिल का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें ग्रेडियंट के बाजू में ये जो आइकन आपको दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करते ही ग्रेडियंट एडिटर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको ये जो ग्रेडियंट टाइप यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर सॉलिड लिखा हुआ हम देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और नॉइज ऑप्शन को यहाँ सेलेक्ट करेंगे, जिसमें रफनेस को यदि आप बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर तिरसठ परसेंट ले रहा हूँ और ये जो कलर मोड है इसको हम यहाँ पर चेंज करेंगे H S B. H S B के ये जो स्लाइडर्स आप यहाँ पर देख रहे हैं, सेट अवेलेबल कलर रेंज, जिसमें ये जो राइट साइड वाला जो स्लाइडर है इसको हम लेफ्ट क्लिक की मदद से इसको ऐसे ड्रैग करके एक्सट्रीम लेफ्ट तक ले जाएंगे। और इसमें यदि ट्रांसपेरेंसी अगर आपको देनी है तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन को टिक कर सकते हैं। जैसे मैंने ट्रांसपेरेंसी में क्लिक किया तो पीछे की जो इमेज हमें विजिबल नहीं हो रही तो वो विजिबल होनी शुरू हो गई है। तो फिलहाल मैं इसको यहाँ पर अनचेक कर रहा हूँ और ओके में हम यहाँ क्लिक करेंगे। और यहाँ पर जो स्टाइल आप देख रहे हैं ग्रेडियंट के नीचे, यहाँ पर लीनियर की जगह हम करेंगे एंगल। और जैसे कि ये बैकग्राउंड वाली जो लेयर है इसमें आप सन को यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इस थंबनेल में, इस प्रीव्यू में आप देख पा रहे होंगे ये बच्चे के पीछे यहाँ पर सन दिख रहा था हमें। तो उसके अकॉर्डिंग हम अपने इस रेस का जो सेंटर पॉइंट है इसको ऐसे माउस के लेफ्ट क्लिक की मदद से ऐसे यहाँ पर सेट करेंगे। कैनवास के अंदर हमें इस सेटिंग करनी है तो इसकी पोजीशन को मैं यहाँ पर सेट कर रहा हूँ ऐसे, और ओके में हम यहाँ क्लिक करेंगे। इसके बाद इस लेयर का जो ब्लेंड मोड है इसको हम यहाँ पर चेंज करेंगे। तो ये नॉर्मल हमें दिखा रहा है, यहाँ क्लिक किया हमने और softlight. जैसे मैंने softlight में क्लिक किया तो आप देख पा रहे होंगे जो ये रेज है उसका जो सेंटर पॉइंट है काफी नीचे हो रहा है, तो इसको हमें फिक्स करना है। इसको अगर हम मूव टूल की मदद से अगर शिफ्ट करना चाहें तो नहीं कर पाएंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो ग्रेडियंट फिल वाला जो लेयर है इसके लेयर थंबनेल में हमें यहाँ पर डबल क्लिक करना है। तो इसमें डबल क्लिक करते ही ग्रेडियंट फिल का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप अपने डॉक्यूमेंट में आपकी इमेज के ऊपर लेफ्ट क्लिक दबाकर इस रेज की पोजिशन को यहाँ पर ऐसे सेट कर सकते हैं। इतना काम हमने कर लिया। अब यदि यहाँ पर आपको रेज में कुछ और रैंडमनेस अगर चाहिए तो क्या करना पड़ेगा आपको, ये जो ग्रेडियंट के बाजू में ये जो थंबनेल आप देख रहे हैं यहाँ क्लिक करना है, जिससे ग्रेडियंट एडिटर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें हम रैंडमाइज ऑप्शन को यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं किस प्रकार का इसका रिजल्ट आ रहा है।
तो इसको मैं यहाँ पर रख रहा हूँ। और यदि इसमें ट्रांसपेरेंसी ऐड करना है तो हम इस ऑप्शन को यहाँ पर टिक कर सकते हैं। ऐड ट्रांसपेरेंसी को मैं यहाँ पर अनचेक कर रहा हूँ और ओके में हम यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी ओके में हम क्लिक करेंगे। इसके बाद हमारा जो इमेज में मेन सब्जेक्ट है उसके ऊपर भी ये रेस का इफेक्ट आ रहा है, तो उतने एरिया को हम मास्क करेंगे। यहाँ पर रेस के इफेक्ट को यहाँ पर हाइड करेंगे, जिसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो ग्रेडियंट फिल वाला जो लेयर है इसके बाजू में ये लेयर मास्क वाला आइकन आप देख पा रहे होंगे, मास्क वाला, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और ब्रश टूल की मदद से ये जो बच्चे की फोटो है इस बच्चे की फोटो के ऊपर हम ब्रश टूल की मदद से ब्लैक कलर से पेंट करेंगे। तो सबसे पहले कीबोर्ड में आप लेटर डी को प्रेस कर सकते हैं और लेयर मास्क वाले आइकन को आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, टूल पैलेट में ब्रश टूल को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो ब्रश टूल आपको टूल पैलेट में यहाँ पर मिलेगा और जिसका शॉर्ट कमांड बी होता है। तो ब्रश टूल को हम यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पर प्रीसेट्स में यहाँ पर click to open the brush preset picker इस आइकन में ऑप्शन बार में यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जनरल में सॉफ्ट राउंड ब्रश इस ऑप्शन को हमें यहाँ सिलेक्ट करना है, इस ब्रश को सिलेक्ट करना है। तो इस ब्रश को सिलेक्ट करके मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ और इस ब्रश का जो मोड है वो हम यहाँ पर नॉर्मल रखेंगे, opacity hundred, flow hundred, smoothing हम यहाँ पर जीरो कर दे रहे हैं। और हमें और इस चीज को भी आपको सर्टन करना है कि आपका जो फोरग्राउंड कलर है वो ब्लैक होना चाहिए। तो सिंपली आपको कीबोर्ड में लेटर डी को प्रेस करना है और यहाँ पर फोरग्राउंड में आपका ब्लैक कलर होना चाहिए, इस चीज को निश्चित करना है। इसके बाद आपको अपने सब्जेक्ट के ऊपर ब्रश टूल की मदद से ऐसे पेंट करना है। ब्रश के साइज को छोटा या बड़ा करने के लिए आप लेफ्ट और राइट ब्रैकेट की का यूज कर सकते हैं। लेफ्ट ब्रैकेट की दबाएंगे तो ब्रश का साइज छोटा होगा और राइट ब्रैकेट की दबाएंगे तो साइज बड़ा होगा। तो इसके साइज को मैनेज करके हम अपने सब्जेक्ट के ऊपर सिंपली ब्रश टूल की मदद से ऐसे पेंट करेंगे। यहाँ जितने एरिया में हमें इस रेज के इफेक्ट को हाइड करना है तो वहां पर ब्रश टूल की मदद से मैं ब्लैक कलर से पेंट कर रहा हूं और लेयर मास्क थंबनेल हमारा यहाँ सेलेक्ट है और ये जो sun rays हमारा यहाँ पर क्रिएट हुआ तो सन तो हमें नजर नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर भी हम थोड़ा सा पेंट करेंगे ब्रश टूल की मदद से। तो ये सेंटर पार्ट में मैं थोड़ा यहाँ पेंट कर देता हूँ ऐसे। एक एग्जाम्पल हम यहाँ पर और देखते हैं। ये हमारी नेक्स्ट इमेज है, मैंने यहाँ पर क्लिक किया, इस टैब को मैंने यहाँ क्लिक किया। इसके बाद सिंपली हम क्या करेंगे, लेयर पैनल को हम यहाँ पर एक्टिव करेंगे, जिसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज़ कर सकते हैं एफ सेवन। उसके बाद लेयर पैनल में आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट न्यू फिल और एडजस्टमेंट लेयर वाले आइकन में, और यहाँ पर आपको ग्रेडियंट इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। ग्रेडियंट ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद ग्रेडियंट फिल का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें ग्रेडियंट के बाजू में ये जो छोटा सा आपको आइकन दिख रहा है click to edit the gradient, यहाँ पर क्लिक करना है। जिसमें क्लिक करते ही ग्रेडियंट एडिटर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको ग्रेडियंट टाइप में यहाँ पर सॉलिड की जगह नॉइज करना है और इसकी रफनेस को इस बार हम बढ़ाएंगे, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कर रहे हैं। और इसका जो कलर मोड है इसको हम करेंगे एच एस बी, और इसका जो एच एस बी तो जो एस वाली जो वैल्यू है इसका जो स्लाइडर है राइट वाला, इसको हम यहाँ पर राइट टू लेफ्ट यहाँ पर करेंगे एक्सट्रीम लेफ्ट तक, और इसमें ऐड ट्रांसपेरेंसी इस ऑप्शन को हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और ओके में हमें यहाँ क्लिक करना है। और यहाँ पर जो स्टाइल है आपका लीनियर दिखा रहा है हमें, इसको करेंगे एंगल। और ये जो डायलॉग बॉक्स है ग्रेडियंट फिल का, इसको मैं थोड़ा सा साइड कर लेता हूँ। यहाँ पर लेफ्ट क्लिक दबाकर मैं इसको ड्रैग कर रहा हूँ ऐसे, और इस रेस की जो पोजीशन है इसको हम यहाँ पर सन के पास ऐसे लेके जाएंगे। तो लगभग मैंने यहाँ तक इसको सेट कर दिया ऐसे। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली ओके में क्लिक करेंगे और ये जो ग्रेडियंट फिल वन वाला जो लेयर है इसका जो ब्लेंडिंग मोड है इसको हम यहाँ पर चेंज करेंगे। तो इसको मैंने यहाँ पर softlight कर दिया। इसके बाद इसकी ओपेसिटी को हम यहाँ पर कम करेंगे। तो सिंपली यहाँ पर ओपेसिटी के बाजू में ये जो आपको हंड्रेड परसेंट दिखा रहा है, यहाँ पर मैं simply seventy to eighty percent हम यहाँ पे एक वैल्यू टाइप कर सकते हैं। तो सेवेंटी परसेंट मैंने यहाँ टाइप कर दिया। इसके बाद ये लेयर मास्क थंबनेल वाले आइकन को हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे और ब्रश टूल की मदद से, ब्रश टूल को हमने लास्ट सेलेक्ट किया था तो अभी भी वो सेलेक्ट है। तो ब्रश टूल की मदद से सबसे पहले तो अपने सन वाले सेक्शन में हम यहाँ पर पेंट करेंगे ब्रश टूल की मदद से। आप देख पा रहे होंगे इधर पे लेयर मास्क थंबनेल में ये ब्लैक कलर से फिल हो रहा है, तो इतना एरिया हमारा यहाँ पर हाइड हो रहा है। इसके बाद ये जो हमारा सब्जेक्ट है सन एंड फादर वाली जो इमेज है, इधर पे हमें मेन सब्जेक्ट दिख रहे हैं, इसके ऊपर हम ब्रश टूल की मदद से पेंट करेंगे ऐसे। तो ब्रश के साइज को मैं यहाँ बड़ा कर लेता हूँ राइट ब्रैकेट की की मदद से, और इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए कि ब्लैक कलर से आपको पेंट करना है और लेयर मास्क थंबनेल आपका सेलेक्ट होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, कुछ ही स्टेप्स में हमने यहाँ पर sun rays इफेक्ट को यहाँ पर क्रिएट कर लिया। यदि आप इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो बहुत ही ईजिली आप अपनी किसी भी इमेज के ऊपर इस प्रकार के sun rays को क्रिएट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यदि ये tutorial आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कीजिए। Thank you friends for watching my video.